सो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं BrahMos_supersonic क्रूज मिसाइल के बारे में। सारी डिटेल में इसके बात करेंगे, कैसे इसका प्रोडक्शन होता है, कितनी रेंज रहती, कितने इसके टेस्ट हो चुके हैं अभी तक, और कौन-कौन सी कंट्रीज में इंडिया BrahMos मिसाइल को एक्सपोर्ट करता है, और सबसे लास्ट में उत्तर प्रदेश के अंदर जो BrahMos मिसाइल का प्रोडक्शन स्टार्ट होने वाला है लखनऊ के अंदर, उसके बारे में बात करेंगे। सो BrahMos मिसाइल दुनिया की सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इसका का डेवलपमेंट इंडिया की DRDO ने किया है और रशिया की एनपीओएम ने किया है। जैसे इंडिया के अंदर डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, वैसे रशिया के अंदर एक डिपार्टमेंट है। इन दोनों ने ज्वाइंट वेंचर किया था और BrahMos मिसाइल को डेवलप किया गया था। अब BrahMos का नाम कहाँ से आया? तो इंडिया के अंदर जो ब्रह्मपुत्र नदी और रशिया के अंदर एक नदी है जिसका नाम है मॉस्कोवा, उन दोनों के नाम को मिला के BrahMos नाम रखा गया था। सो, मैंने बताया था कि BrahMos मिसाइल हमारा सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। तो सुपरसोनिक मतलब होता है कि जो साउंड की हमारी स्पीड होती है उससे भी तेज ट्रेवल कर सके। सो एक होता है सुपरसोनिक, दूसरा होता है हाइपरसोनिक। हमारा बेला हमारा जो BrahMos मिसाइल है वो सुपरसोनिक मिसाइल है कि साउंड की स्पीड से तीन गुना ज़्यादा तेज ट्रेवल कर सकता, कहाँ से निकलेगा कहाँ से जाएगा कुछ अता पता नहीं रहेगा। और उसके बाद मैंने कहा कि सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, तो एक होती है बैलिस्टिक मिसाइल, एक होती है क्रूज मिसाइल। तो क्रूज मिसाइल वो होती है जो लो एल्टीट्यूड पे उड़ती है, ज़्यादा ऊपर आसमान में नहीं जाती, नीचे नीचे उड़ती है, जिसकी वजह से दुश्मन के राडार में पकड़ में आना और उसको मार पाना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाता है लगभग। उसकी वजह से जैसे कोई भी पाकिस्तान ने अपने राडार वाडार रखा रखे हैं कि कोई भी मिसाइल तो नहीं आ रही है, पता चला वो नीचे नीचे आके ही किसी बंकर को उड़ा के चली गई, पाकिस्तान देखता ही रह जाएगा। BrahMos मिसाइल में रेंज के काफ़ी सारे वेरिएशन है, कई सारे अलग अलग रेंज के हमारे पास मिसाइल हैं, जैसे कि दो सौ नब्बे किलोमीटर का है, छः सौ पचास किलोमीटर वाला मारक क्षमता का भी है, आठ सौ किलोमीटर का भी है हमारे पास, और अभी अपग्रेड करके हम लोग पंद्रह सौ किलोमीटर वाले रेंज का भी डेवलप करके हम लोग टेस्ट करेंगे थोड़े दिन बाद। अभी जब तक हम लोग एम टी सी आर के मेंबर नहीं थे तो उससे पहले क्या था, जो देश एम टी सी आर का मेंबर नहीं होता तो उसे तीन सौ किलोमीटर से ज़्यादा की मिसाइल रखने का और बेचने का परमिशन नहीं होता। लेकिन जब हम सदस्य बन गए एम टी सी आर के तो हमें परमिशन मिल गई, तो हमने अब पंद्रह सौ किलोमीटर का भी टेस्टिंग चल रही है, उसके बाद हम लोग इसको भी यूज़ कर लेंगे। BrahMos मिसाइल में रैमजेट इंजन का यूज़ किया जाता है। अब रैमजेट इंजन एक बहुत ही स्पेशल टाइप का इंजन है जिसमें आगे की तरफ से खुला रहता है वो इंजन, जिसकी वजह से उसमें बहुत तेज़ स्पीड से हवा आ सके। हवा जब अंदर आती है तो इंजन के अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है एयर का। एयर का प्रेशर क्रिएट होने की वजह से पीछे एक पतला रास्ता दिया जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा थ्रस्ट क्रिएट होता है और धक्का लगता है जब, तो वो मिसाइल को बहुत तेज़ स्पीड में लेके जाता है। अब रैमजेट इंजन को स्टार्ट होने के लिए यही एक बहुत इनिशियल स्पीड चाहिए होती है कि उसे स्टार्ट करने के लिए भी बहुत स्पीड चाहिए, तो उसके लिए हम लोग सॉलिड इंजन लगा देते हैं पीछे। पीछे वो इनिशियल स्पीड दे देता है बहुत तेज़ वाली, तो बहुत तेज़ से जब हवा आती है आसमान में तो तुरंत अंदर अंदर जाती है, आगे की तरफ से पीछे अंदर तरफ बीच में हमारा प्रेशर क्रिएट होता है और पीछे की तरफ से इतनी तेज स्पीड में निकलती है, फिर वो सुपरसोनिक स्पीड पकड़ लेती है। तो इस तरह रैमजेट इंजन इसका पूरा BrahMos का काम करता है। BrahMos missile self navigating missile है, जिसकी वजह से अपने वो टारगेट को खुद ही फिक्स कर लेती, खुद ही ढूंढ लेती है कि कहाँ मेरा टारगेट होने वाला है। एक बार फिक्स कर दिया, फिर अगर इधर उधर मुड़ता है तो खुद ही नेविगेट करके पहचान लेती है कि मेरा टारगेट है ये और मुझे यहाँ पर जाके हिट करना। और ये गाइडेंस सिस्टम लगा होता है इसमें, जिसकी वजह से अगर इसका टारगेट कोई भी डायरेक्शन चेंज होती हवा में, पानी में या लैंड में, अगर इसका डायरेक्शन टारगेट चेंज करता है तो ये खुद भी डायरेक्शन चेंज कर सकती है। लगभग 180 डिग्री तक डायरेक्शन चेंज करके अगर मिसाइल BrahMos मिसाइल को छोड़ा गया है किसी टारगेट पे तो उसे डिस्ट्रॉय करके ही ख़त्म होता है। इंडिया ने अपनी BrahMos मिसाइल को चाइना और पाकिस्तान से लगती लगभग सारी बॉर्डर पर डिप्लॉय कर रखा है। यहाँ पर चाइना से जो हमारा नॉर्थ ईस्ट का रीजन है, वहाँ पर अरुणाचल प्रदेश जो हमारा है वो हमारी चाइना से लगता है, तो हमने वहाँ पे BrahMos मिसाइल डिप्लॉय कर रखा है। तो चाइना ने अपोजिशन भी किया था कि यहाँ पर क्यों कर रहे हो, हमारी बॉर्डर पर क्यों डिप्लॉय कर रहे हो। तो इंडिया ने बस इतना कहा था, नन ऑफ your business, तुमसे क्या मतलब है, हम कुछ भी करें अपने देश के अंदर रह के। फिर उसके बाद जो हमारा कश्मीर है वो चाइना से भी लगता है, यहाँ से पाकिस्तान से भी लगता है, तो दोनों की सीने के सामने हमने BrahMos मिसाइल दाग दी है। अगर कुछ भी हरकत हुई तो इतने बम मारेंगे कि छोड़ेंगे नहीं। वैसे भी इंडिया कभी भी ऑफेंसिव नहीं रहा, किसी कभी भी हमने किसी दूसरे देश पे हमला नहीं किया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम किसी को, अगर हम पे कोई चढ़ता जाएगा, हमारे ऊपर कोई दवा बनाता जाएगा तो हम परेशान होने लगेंगे, हम भी तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। हम पूरी दुनिया को अपना परिवार मानते हैं, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम हमारी ज़मीन लेना शुरू कर दोगे। फिर उसके बाद जो हमारी राजस्थान की बॉर्डर है जो पाकिस्तान से लगती है, वहाँ पर भी हमने BrahMos मिसाइल डिप्लॉय कर रखी है। एक्सपोर्ट में इंडिया ने टारगेट अपना सेट किया है कि हमें 2025 तक अपना जितना भी डिफेंस एक्सपोर्ट होता है, हम जितनी भी मिसाइल बेचते हैं, अपने एयरक्राफ्ट भेजते हैं, अपने फाइटर जेट बेचते हैं, डिफेंस एक्सपोर्ट जो भी है, टारगेट जो रखा है वो 35,000 करोड़ का रखा हुआ है कि इतना हमें टारगेट लेके जाना है और इतने तक का एक्सपोर्ट हमें 2025 तक करना है आगे चल के। अब हम BrahMos मिसाइल की बात करें तो BrahMos मिसाइल एक ऐसी मिसाइल है जो पूरी दुनिया में भारत को एक ऐसी छवि दिखा सकती है, बहुत बड़े डिफेंस एक्सपोर्टर के रूप में पूरी दुनिया में बहुत अच्छी इमेज क्रिएट कर सकती है इंडिया की। अब उसके लिए इंडिया ने जैसे जैसे चाइना हमें घेरता जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से, यहाँ पर नेपाल से दोस्ती बनाए हुए है, वहाँ पर चाइ नीचे की तरफ श्रीलंका से दोस्ती बनाए हुए है, पूरी तरफ से इंडिया को घेर रहा है जैसे जैसे, तो हम जो आसियान कंट्रीज़ है उनसे हम लोगों ने BrahMos मिसाइल का एग्रीमेंट किया है, जिसमें हम उनको 295 किलोमीटर की रेंज की जितने BrahMos मिसाइल है वो प्रोवाइड कराएंगे। और इस जितना भी चाइना उड़ता था पूरे अपने साउथ चाइना रीजन में, तो इंडिया बता देगा कि हम भी कम नहीं है किसी से। हमने जो फिलीपींस और वियतनाम के साथ BrahMos एग्रीमेंट किया था, उसमें हम लोग उनको 290 किलोमीटर्स की BrahMos मिसाइल प्रोवाइड कराएंगे। उसको देखते हुए दुनिया भर की कंट्रीज़ अब हमसे BrahMos मिसाइल को लेने में इंटरेस्टेड हुई हैं, जैसे कि ब्राज़ील हो गया, अर्जेंटीना हो गया, यूएई हो गया, इंडोनेशिया हो गया। ये कंट्रीज़ अब हमसे इंटरेस्टेड है BrahMos मिसाइल को ख़रीदने में। अब हम लोग उनको एक्सपोर्ट करेंगे अगर हमारे से एग्रीमेंट हो गया उनका। इंडिया BrahMos मिसाइल के सेकंड वर्जन पे काम कर रहा है, जिसे नाम दिया गया है BrahMos 2। अब ये बेस्ड होगा हाइपरसोनिक स्पीड पे, मतलब अभी तक जितने भी मिसाइल BrahMos की बनती थी वो सुपरसोनिक स्पीड पे बनती थी, ये हाइपरसोनिक रहेगा, साउंड की स्पीड से 5 से 7 गुना ज़्यादा तेज स्पीड पे चलेगा ये, इसलिए इसे हाइपरसोनिक कहा जा रहा है। अभी इसका डेवलपमेंट चल रहा है और इसकी टेस्टिंग लगभग 2024 के आसपास होने वाली है। तो BrahMos मिसाइल की एक नई प्रोडक्शन यूनिट उत्तर प्रदेश के अंदर खुलने वाली है, जिसके लिए लैंड भी प्रोवाइड करा दी गई है लखनऊ के अंदर। अब ये लगभग 3 साल के अंदर 100 BrahMos मिसाइल के आसपास प्रोड्यूस करके रख देगा। अब हम यही एक्सपेक्ट करते हैं लास्ट में कि दुनिया भर में जिन जिन लोगों को मिसाइल चाहिए होगी तो वो हमसे लेंगे, हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा डिफेंस का और हमारी फॉरेन रिजर्व भी इस तरह बढ़ने लगेगी। तो कैसी लगी वीडियो ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।